cherish os का एक न्यू अपडेट आ चुका है हमारे miatoll यानी Poco M2 Pro device के लिए, और आज इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। और इस बार काफ़ी अच्छे खासे इंप्रूवमेंट किए गए हैं जो कि I hope कि आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर वॉच करिएगा ताकि आपको पूरा इन्फॉर्मेशन मिल सके कि क्या चेंज लॉग है और क्या चेंज हमें देखने को मिलता है हमारे डिवाइस के अंदर, साथ साथ performance and gaming plus charging कैसा है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और भाई आपसे एक ही रिक्वेस्ट रहेगा यार, आप लोग लाइक नहीं करते हो ना ही वीडियो को शेयर करते हो, क्योंकि मेरा नया चैनल है और यहाँ से मेरे एक रुपये की अर्निंग नहीं आ रही है, तो थोड़ा सा सपोर्ट दिखाओगे ना तो भाई काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा। तो प्लीज़ यार शेयर कर दिया करो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे अगर हम इसके अबाउट की बात करें तो आपको देखने को मिलता है एंड्रॉयड वर्जन 12L यानी 12.1, और इस बार यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है 12L, ठीक है। और यहाँ पे ये जो चेरिश का वर्जन है वो है 3.6 जो कि लेटेस्ट वाला है। और यहाँ पे इनके मेंटेनर का नाम देखने को मिलता है, अप्रैल 5 का सिक्योरिटी पैच है। और यहाँ पे कर्नल वही देखने को मिलता है जिसका काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट नाम है मेरे लिए, मैं भी आपके लिए ईजी हो तो आप देख लो क्या नाम है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है सिलेनेक्स जो कि इन्फोर्सिंग है। और यहाँ पे जो बिल्ड डेट है वो है 7 अप्रैल का, यानी बिल्कुल ही लेटेस्ट है। थोड़ा सा डिले हो गया है वीडियो के अंदर क्योंकि भाई कई सारे रोल्स वगैरह हैं और आजकल भाई थोड़ा शेड्यूल बिगड़ा हुआ है जिसकी वजह से थोड़ा ऊपर नीचे हो रहा है। बट चेंज क्या है वो हम देख लेते हैं। तो जेस्चर के अंदर वही सारे फीचर्स आपको मिलते हैं जिनमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। इसका पहले वाला जो अपडेट है ना, उससे अगर आप इस पर स्विच कर रहे हो तो आप डर्टी फ्लैश कर सकते हो, लेकिन उस अपडेट के अंदर आपने ए एन एक्स मैनुअली इंस्टॉल किया होगा तो उसे अनइंस्टॉल कर लेना। अदरवाइज आप चाहते हो कि आपका रोम अच्छे से काम करे तो क्लीन फ्लैश हाईली रिकमेंडेड है ताकि आप अच्छे से यूज कर पाओ। बाकी यहाँ पे डेवलपर का ऑप्शन पहले से इनेबल रहता है। और यह है इसका प्रोफाइल, और जितना भी मैंने चेक किया है ना वो सब कुछ नॉर्मल तरीके से चेक किया हुआ है, जहाँ पे आप देख सकते हो कोई भी मैंने चेंज नहीं किया है। तो नॉर्मल ही काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है और प्रोफाइल का यूज करोगे तो और ज़्यादा बूस्ट हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। और इस बार एंड्रॉयड 12 का जो डैशबोर्ड है ना वो भी आपका ऐड हो चुका है, तो आपको गेमिंग के टाइम में काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिल जाएगा, जो कि मैं आगे आपको यहाँ पे दिखा दूंगा। बाकी हम आगे की ओर आते हैं तो आपको मिल जाता है यहाँ पे जो कि हमारा है जो फेस अनलॉक एंड फिंगरप्रिंट जो कि काम कर रहा है, और साथ साथ ऐप्स लॉक भी हमारा वर्किंग है, तो इसका भी बेनिफिट आप यहाँ पे ले सकते हो जो कि फिंगरप्रिंट को फुल्ली सपोर्ट करता है। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है यूटिलिटी जो कि नाम चेंज किया गया है, जिसमें आपको एडिशनल वाले सारे सेटिंग्स मिल जाते हैं, यानी एडिशनल हमारा यूटिलिटी बन चुका है। साउंड के प्रोफाइल में आपको देखने को मिल जाता है पर ऐप वॉल्यूम कंट्रोल वगैरह, और MIUI का साउंड इफेक्ट्स वगैरह नहीं है यहाँ पे। और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है बैटरी, जो कि मुझे थोड़ा ज़्यादा ड्रेन होता हुआ नजर आया है because of always on. तो मैं इसलिए कहता हूँ कि ऑलवेज ऑन मत यूज करना, क्योंकि इससे बैटरी ड्रेन काफ़ी ज़्यादा होता है, क्योंकि हमारा डिवाइस का डिस्प्ले सपोर्टेड नहीं है। तो आप ऐसे नॉर्मल यूज करोगे तो बैकअप काफ़ी अच्छा मिलेगा।
वॉलपेपर एंड स्टाइल पहले से थोड़ा सा इंप्रूव कर दिया गया है ताकि आपको अच्छे खासे जो कलर वगैरह देखने को मिल सके। तो यहाँ पे आपको अच्छा खासा है जो इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाएगा। और पिछले वाले अपडेट वाला ही वॉलपेपर आपको मिल जाता है, लेकिन आप चाहो तो चेंज कर सकते हो, जो कि मैं यूज कर रहा हूँ। और सेम वॉलपेपर आपको चाहिए तो telegram पे आपको मिल जाएगा। बाकी अगर हम बैक की ओर चलते हैं तो आपको मिलता है डिस्प्ले, जिसके अंदर वही सारे चेंज है जो कि हमें पहले देखने को मिलते थे। और एल सी डी फीचर्स भी दिया गया है जो कि मैंने लो कर रखा है। अगर आपको हायर ब्राइटनेस चाहिए तो आप इसे ऑफ कर सकते हो। यहाँ पे चेरिश के अंदर मैक्सिमम सारे फीचर्स पहले वाले देखने को मिलते हैं, लेकिन एक चीज़ इंप्रूव हुआ है जो कि इसका थीमिंग फीचर्स है। और यहाँ पे आपको डैशबोर्ड का लेआउट चेंज करने का ऑप्शन मिलता है, जहाँ पे O O S one, micro, G mode और बाकी अदर देखने को मिलते हैं। यहाँ पे जैसे आप चेंज करोगे एक बार रीस्टार्ट करना पड़ेगा आपके यू आई को, उसके बाद आपको जो बदलाव देखने को मिलेगा होम स्क्रीन के सेटिंग, जो कि सिमिलर वन प्लस जैसा हमें देखने को मिलता है। तो ये चीज़ें मुझे काफ़ी अच्छी लगी कि आप सेटिंग के आइकन से बोर हो चुके हो ना, तो यहाँ पे आके आप बदल सकते हो, बदलाव ला सकते हो। बस एक बार सिस्टम के यूआई को रीस्टार्ट करना है और उसके बाद आपको चेंज देखने को मिलेगा। कुछ और टाइप के यहाँ पे लुक ऐड कर दिया जाए तो और मज़ा आएगा, बट अभी तो शुरुआत ही है, तो काफ़ी अच्छा खासा ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाता है जो कि आप चेंज कर पाओगे। बाकी थीमिंग वाले सारे फीचर्स वही मिलते हैं, सेटिंग्स वगैरह वही आपको देखने को मिल जाता है जो कि आप यूज कर पाओगे। बाकी बोलो तो, तो वाईफाई वगैरह आपका है जो वर्किंग दिखाई देता है। और इस बार सबसे बड़ा एडवांस चीज़ ऐड किया गया है वो है हमारा मी का कैमरा। तो अलग से इस बार आपको डालने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली, तो ये एडवांटेज आपको मिल जाएगा। जहाँ पे प्रो मोड, वीडियो मोड वगैरह आप यूज कर सकते हो और 48 और 64 आपके डिवाइस के अंदर है तो वो भी वर्किंग रहेगा, बट आपका स्लोमो और लॉन्ग एक्सपोजर काम नहीं करता है, तो ये थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ आपको करना पड़ेगा। बाकी आप gam वगैरह तो डाल ही सकते हो, कोई इशू नहीं आएगा। और यहाँ पे मैंने फोटो क्लिक करके देखा भी है तो अच्छे से काम करता है, आउटपुट रिजल्ट आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। और रही बात चेंज लॉक की, तो यहाँ पे ये है हमारा डिवाइस चेंज लॉक, जहाँ पे सिक्योरिटी पैच को अपडेट कर दिया गया है। बाकी ब्लॉक्स वगैरह इंप्रूव किए गए हैं, थोड़े जो फिक्सेज हैं वो किए गए हैं, क्लीन किया गया है कर्नल वगैरह को, और यहाँ पे बाकी और चेंज भी किया गया है और इनेबल है जो क्विक टैप भी कर दिया गया है। तो ये हमारा डिवाइस का चेंज लॉग है। और सोर्स चेंज लॉग मतलब cherish os का जो अपडेट आया इस बार का 3.6, उन सभी डिवाइसेस से रिलेटेड यहाँ पे आपको चेंज देखने को मिलता है। जैसे कि ऐड कर दिया गया है हाइट क्लॉक का option, mobile data panel add कर दिया गया है, साथ साथ ब्लूटूथ पैनल ऐड कर दिया गया है, यानी आप ब्लूटूथ यूज करोगे तो उसका बैटरी परसेंटेज आपको नजर आएगा सबसे टॉप पे। ऐड कर दिया गया है ब्लैक थीम, यानी फोर्सफुली आप डार्क मोड यूज कर सकते हो। और यहाँ पे क्लियर ऑल बटन भी ऐड किया गया है। साथ साथ यहाँ पे भी आपको एक क्लीन बटन देखने को मिल जाता है जो कि पहले नहीं था, तो ये भी अब आ चुका है। रीडिजाइन किया गया है यूजर इंटरफेस को, कस्टम डैशबोर्ड स्टाइल वगैरह जो कि ए ओ एस पी और ओ ओ एस वाला जो कि मैंने अभी आपको चेंज करके दिखाया था, वो सारी चीज़ें हैं जो यहाँ पे चेंज कर दी गई है। वापस हम अगर सेटिंग के अंदर इन करते हैं तो जो हमारा यूजर प्रोफाइल है ये थोड़ा इस तरीके से चेंज हो चुका है, जो कि पहले हमें थोड़ा डिफरेंट देखने को मिलता था, तो यहाँ पे ये चेंज दिखाई देगा।
बाकी यहाँ पे आपके देख सकते हो एंड्रॉयड 12 वाला सारे फीचर्स मिलते हैं, यानी जो वॉलपेपर आप यूज करते हो रिसेंटली उसका प्रीव्यू आपको देखने को मिलेगा, जिस पर टैप करके आप होम स्क्रीन के वॉलपेपर चेंज कर सकते हो काफ़ी ईजी तरीके से। और ये इंटरनेट को एक्सेस करता है तो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हो कितने अच्छे एनिमेशन के साथ ये चेंज हो जाता है, जो कि मुझे काफ़ी सही लगा। बाकी विजेट्स वगैरह आप यहाँ पे यूज कर पाओगे, इनमें आपको कोई भी दिक्कतें नहीं आती। अगर हम प्ले स्टोर सर्टिफिकेशन की बात करें क्या हमारा सर्टिफाइड है या नहीं, तो यहाँ पे आपका है जो सेफ्टी नेट वो पास रहता है और डिवाइस सर्टिफाइड है तो बैंकिंग ऐप आप यूज कर पाओगे। और रही बात हमारा फोटो स्टोरेज की क्या अनलिमिटेड रहता है या नहीं, तो ये भी आपको अनलिमिटेड देखने को मिल जाता है। तो पिक्सल वाला स्टोरेज है, जितना चाहो उतना फोटो आप अपलोड करो। तो इस बार दोनों कॉम्बिनेशन आपको मिलता है। 90 fps वाला सेटिंग भी देखने को मिल जाएगा, जो कि आगे मैं आपको दिखाऊंगा। और यहाँ पे फोटो स्टोरेज भी और साथ साथ anx camera, यानी बवाल चीज़ें हो चुकी है। अब रही बात बैटरी चार्जिंग स्पीड, तो आप यहाँ पे देख सकते हो battery charging speed one hour two minute में 52% जो चार्ज हुआ है। तो यहाँ पे अगर कैलकुलेट करें तो भाई एक मिनट में एक परसेंट से थोड़ा कम चार्ज हो रहा है, तो थोड़ा स्लो चार्जिंग है। बट उम्मीद करते हैं जो नेक्स्ट अपडेट आएगा उसमें चार्जिंग को भी फिक्स कर दिया जाएगा। बट हाँ, रोम ओवरऑल काफ़ी अच्छा निकल के आता है और बैटरी भी आपको अच्छा मिलेगा बैकअप। लेकिन ऑलवेज ऑन और ए ओ डी वाले फीचर्स को आप मत यूज करना, अदरवाइज बैटरी ड्रॉप होगा। अब स्टार्ट करते हैं हम बाकी अदर चीज़ों से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऐप्स इंस्टॉलेशन के टाइम में जब हम परमिशन देते हैं तो इसका लेआउट पहले से थोड़ा चेंज हो चुका है, काफ़ी बड़ा बड़ा देखने को मिलता है। तो ये चीज़ें आपको दिखाई देगी। बाकी अनटूटू का रिजल्ट काफ़ी अच्छा खासा है, जिसमें हीटिंग वॉल्यूम पॉइंट फोर है और ये है हमारा सिंगल और मल्टी कोर, जो कि ये भी काफ़ी अच्छा निकल के सामने आता है। बाकी आगे आते हैं तो ये है हमारा सीपीयू टोटल, जो कि नॉर्मल तरीके से 95 गया है विदाउट प्रोफाइल का यूज किए हुए। तो प्रोफाइल यूज करते तो आपको पता है ना भाई कितना और बूस्ट हो जाता, तो काफ़ी तगड़ा यहाँ पे निकल के सामने आता है। एल वन का सपोर्ट आपको मिल जाएगा, तो अमेजन प्राइम नेटफ्लिक्स आपका बेनिफिट है, इनमें आपको दिक्कतें नहीं आने वाली। और एक बार मुझे यहाँ पे पिक्सल लॉन्चर की स्टॉपिंग का प्रॉब्लम आया था, जब मैं यहाँ पे वाईफाई मोबाइल डेटा के आइकन के साथ छेड़छाड़ कर रहा था तब। तो ये कभी-कभी मैक्सिमम रोम में आ जाता है जब भी हम थीमिंग के साथ थोड़ा वो चेंज करते हैं तो। तो ये कोई बिग इशू नहीं है, बस वन टाइम आया है और ज़रूरी नहीं है कि आपके साथ भी आए। तो मैं थोड़ा जल्दी जल्दी कर रहा था इसलिए आ गया। आप थोड़ा आराम आराम से करोगे, यानी आइकन अप्लाई हुआ, थोड़ा सा वेट करो अप्लाई होने का, तो ऐसे में कोई भी दिक्कत नहीं आता। तो इसे जस्ट आप इग्नोर कर देना। लेकिन हाँ, मुझे दिखाई दिया तो मैंने आपके साथ है तो यहाँ पे इन्फॉर्मेशन शेयर कर दिया। और ये वॉलपेपर आपको telegram पे है जो मिल जाएगा। और ये जब से अपडेट आया है चेरिश का, मैंने काफ़ी टाइम से आपको बूट एनिमेशन नहीं दिखाया है क्योंकि काफ़ी अच्छा खासा हो गया है, तो मैं वो भी आपको यहाँ पे दिखा दूंगा। और यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शंस वगैरह देखने को मिल जाते हैं जो कि आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा डीम का, डार्क मोड का और सी ए बी सी मोड वगैरह भी देखने को मिलता है और रिबूट का भी आइकन देखने को मिलता है। तो यहाँ से आप इसे अगर ऑफ करोगे तो आपका जो डिस्प्ले ब्राइटनेस वो काफ़ी ज़्यादा है जो थोड़ा तेज़ हो जाता है। और यहाँ पे गेमिंग मोड भी आप ऑन एंड ऑफ कर सकते हो, जो कि आपको यहाँ पे साइन देखने को मिल रहा है इस तरीके से।
तो ये भी चीज़ें हैं जो कि आपके गेमिंग में काफ़ी हद तक हेल्प करने वाली है। बाकी अगर हम इसके स्क्रीन रिकॉर्डिंग की बात करें तो आप देख सकते हो पॉपअप में कुछ इस तरीके से आता है और ये काफ़ी अच्छा लगा। और जो एनिमेशन आप देख पा रहे हो ना यहाँ पे, जैसे कि मैं इसे कैंसिल करूँ और फिर से टैप करूँ तो ये जो एनिमेशन है एंड्रॉयड 13 से लिया गया है, इसलिए इस बार 12L आ रहा है। जितने भी सभी में एंड्रॉयड 13 वाले कुछ फीचर्स और यहाँ पे एनिमेशन वगैरह लिए गए हैं जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अब रही बात बूट की, तो यहाँ पे जो आपको बूट मेनू देखने को मिलता है ये ब्लैक कलर का है, वाइट नहीं है। और एक्स्ट्रा ऑप्शन भी मैंने यहाँ पे इनेबल कर दिए हैं, तो आप चाहो तो इनेबल करो या फिर मत करो। उसके बाद हम यहाँ पे एक बार रीस्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आइकन सेम है, बट इसके ऊपर जो कलर के एनिमेशन है ना वो काफ़ी अच्छे खासे हमें देखने को मिलते हैं और ये मुझे काफ़ी पसंद आया है। और अभी तक मैंने आपको नहीं दिखाया है गेमिंग का प्ले कैसे होता है, तो चलिए थोड़ा उसके ऊपर भी एक नज़र डाल लेते हैं।
Game set in a virtual world and does not represent real life.
तो चलिए सबसे पहले सेटिंग देख लेते हैं। और जैसा कि मैंने पिछले वाले वीडियो में कहा था कि 90 FPS होता तो बेटर होता, और हमारी ये जो इसके मेंटेनेंस से भी बात हुई थी तो उन्होंने इस बार 90 FPS ऐड कर दिया है।
Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly.
और बाकी यहाँ पे गेम प्ले हम देख लेते हैं कैसा है, और गूगल का जो डैशबोर्ड है वो भी आ चुका है, तो चेकआउट कर लेते हैं। और वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ यार लाइक कर लेना।
Dead! Nice shot! Dead! Target down! Reloading! Dead! Cover me! Clear! Reloading!
तो भाई यहाँ पे गेमिंग काफ़ी ज़्यादा कमाल का रहा है, काफ़ी स्मूथ गेमिंग देखने को मिला और मैक्सिमम यहाँ पे 60 एफ पी एस हमें देखने को मिल रहा है। तो 90 एफ पी एस दिया गया, बट हमारा डिवाइस 40 पे ऑफिशियली रन करता है, इसलिए 60 यहाँ पे इनेबल हुआ। और इस वजह ने कोई भी हीट वगैरह है जो गेन नहीं किया है, तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी। तो यहाँ पे आपको गेमिंग में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है और ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट मुझे देखने को मिला है इस बार के इस अपडेट के अंदर। तो आई होप कि आप इसे काफ़ी ज़्यादा इंजॉय करने वाले हो। तो आई होप कि सारी चीज़ें आपको पता चल गई होगी इस अपडेट से रिलेटेड। और ये मुझे काफ़ी हद तक स्टेबल लगा है और डेली लाइफ में आप इसे यूज कर सकते हो Daily Driver के रूप में, क्योंकि सारे ज़रूरत की चीज़ें आपको मिल जाती है। गेमिंग काफ़ी अच्छा मिलता है, कैमरा काफ़ी अच्छा मिल जाता है, बैटरी काफ़ी अच्छा है, अनलिमिटेड फोटो स्टोरेज वगैरह भी देखने को मिलता है। और यहाँ पे जो आपको डायलर मिलता है ना भाई, ऑक्टावी का है, यानी भाई बल्ले बल्ले आपके होने वाले, आप यहाँ पे कॉल रिकॉर्ड भी कर पाओगे। तो यानी सारी ज़रूरत की चीज़ें हैं, तो हाईली रिकमेंडेड है, आप इसे Daily Driver के रूप में यूज कर पाओगे। बट आप लॉन्ग यूज करो, उसके बाद अपना ओपिनियन शेयर करना कमेंट बॉक्स में कि आपको कैसा देखने को मिला परफॉर्मेंस वगैरह आपके डेली बेसिक यूजेज के ऊपर, ठीक है। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइस टाटा बाय बाय।